हालो फ्रेंट्स हाव और यू इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं बीपीएस सी जिरो टू अबलिक 2017 का जो फाइनल रिजल्ट आने वाला है उसके बारे में बात करने वाले हैं और यह अगर देखा जाए रिसेंट पास्ट में पांस साल दस साल की बात करें तो मोस्ट वेटेड रिजल्ट है जिरो टू अबलिक 2017 क्योंकि कई रिजन से यह जो रिजल्ट है इसका फाइनल पब्लिस होने में देर होते रहे बात करें प्री में तो वहां के भी कुछ क्वेस्चन्स में अब्जेक्शन्स थे और जो हर एक फेज है इसमें तो आप देखिए 2017 का ए 2020 अभी तक फाइनल रिजल्ट निया है तो काफी लोग इसका वेट कर रहे है आपको बता दूँ जो रिजल्ट पब्लिस करने से जस्ट पहले की जो प्रक्रिया होती है वह पूरी की जारी है मीटिंग वेगर वहां पे अभी जारी है जो बीपीसी की जो ऑफिशल जो बीप बीपीसी सहायक अभियंताओं की नियुकति के लिए फाइनल रिजल्ट आज कभी भी जारी कर सकता है इस परिच्छा की प्रक्रिया अदालती लडाई में भी फसी रही आपको पता है काफी डिले हो चुका है अल्रेडी अंतता अदालत के आदेश पर आयोग की www.bpsc.bih.nik.in पर परिणाम जारी किया जा रहा है तो आज ये लेट साम तक रिजल्ट आ जाएगा हो सकता है छह साथ वजे के आसपस की नॉर्मले जो बीपीसी डिजल्ट पब्लिस करती है वो इसी टाइम में पब्लिस करती है तो दोस्तों आगे आपको बता दूं भी हर परिणाम बुद्वार की शाम जारी होने की संभावना है इस संबंध में अंतिम फैसला के लिए आज आयोग की बैठक हो रही है लेडी चल रही है मीटिंग उनके बैठक में डिजल्ट के अनुमोधन के साथ ही उसे जारी कर दिया जाएगा बिदित हो किसा एक अभियंता असैनिक प्रतियोगता परिच्छा की प्रकिरिया बिपीएसी की ओर से वर्ष 2017 से ही की जा रही है इसकी प्राड़मिक परिच्छा के कई प्रस्नों को लेकर अभियर्थी कोड चले गए थे कोड में बिपीएसी के पक्च में फैसला आया इसक अभियंता असैनिक की प्रिच्छा के रिजल्ट को लेकर आज आयोग की बैठक हो रही है बैठक से रिजल्ट पर अनुमोदन के साथ परिनाम जारी कर दिया जाएगा ओके फ्रेंस तो फाइनल जो मेटिंग है वो चल लिए और 99.999% है आज साम तक रिजल्ट आ जाएगी द आपका लंबे समय का आपका महनत और इस रिजल्ट में तो ऐसे भी काफ़ी डिले हो चुका तो अभिसली जो भी कंडिरेट्स हैं वो काफ़ी इगरली इस रिजल्ट का वेट कर रहे होंगे फ्रेंस तो सहिंक्त देख लेते हैं किस बिभाग में कितने पद हैं सहिंक्त सची वो परिषण इंदक अमरेंद कुपार नें बताये कि सबसे अधिक रिजल्ट जल्ट संसाधन विभाग में 284 पदों के लिए आ रहा है योजना वंबिकास विभाग में 270 पद ग्रामीन कार विभाग REO में 250 पद पद निर्मान विभाग RCD में 236 पद निर्धारित हैं सबसे कम रिजल्ट लगूद जल्ट संसाधन विभाग PHED में महज 31 पदों के लिए आ रहा है फेंस तो जैसा कि जानते हैं फेंस लंबे समय तक परिषण विभादों में रही है जो BPSC AE 02 अबलिक 2017 है आयोग की यह परिषण विभादों में फसी रही प्राडंबिक परिषण के कई प्रस्णों के लेकर अभिरती कोट चले गए कोट ने आयोग के पक्ष में फैसला आने के बाद साल 2020 में मुख परिषण का परिणाम जारी किया था इसके बाद फरबड़ी 2021 में साथ चातकार की प्रक्रिया पूरी की गई कुछ अभिरतों को जो कोरोना हो गया था तो उससे बने रहने के लिए आप प्लीज हमारे चैनल को लाइक करें शेयर करें ताकि जब भी हम कोई वीडियो डाले तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए फ्रेंड्स और इफ यू आप एनी डाउट यू कमेंट इडाउन और यह जो न्यूज हमने आपके साथ उसे हमने लिया है तो बिल्कुल आथेंटिक है फ्रेंड्स आप वेट कीजिए अपने डिजल्ट का थोड़ी देल में बस आपका डिजल्ट आही जाएगा फ्रेंड्स बावाई टेक केर